नमस्कार, मैं भी कृष्णा gharelu nuskhe Maa Ke चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे फटी एड़ियों की। जैसे ही सर्दियाँ आती हैं, स्किन के फटने की समस्या सामने आने लगती है और एक डरने लगता है कि अब सर्दी आ गई है, अब हमारी स्किन रूखी हो जाएगी, एड़ियाँ स्पेशली फट जाती हैं। और फटी एड़ियाँ किसको पसंद है? आप कितना भी खूबसूरत परिधान पहने, कितनी भी सुंदर तैयार हो, लेकिन अगर आपकी एड़ियाँ फटी होती हैं तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता। आप जहाँ भी जाते हैं आपको ऐसा लगता है सब आपकी एड़ी ही देख रहे हैं, या कोई आपकी एड़ी ना देख ले, आप उसे ढकते रहते हैं। तो क्यों ढकने की ज़रूरत है? आज मैं एक बहुत बहुत आसान घरेलू ऐसे नुस्खे लेकर आई हूँ जिससे कि आपकी एड़ियाँ सर्दियों में फटने से पहले ही आप यूज़ कर ले तो फटेंगी नहीं, और अगर फट भी जाती हैं, उनमें क्रैक्स आ जाते हैं तो फटाफट ठीक भी हो जाएंगी। तो ऐसे बहुत ज़बरदस्त घरेलू नुस्खे लेकर मैं आपके बीच में पहले झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, इससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं बात कर रही हूँ फटी एड़ियों की। सर्दियों में एड़ियाँ फटना एक आम सी बात है, तो सीधी सी बात ये कही जाती है कि आप गुनगुने पानी में पैर डालिए और उसके बाद उसमें हल्का सा नमक डालिए और उससे आप साफ करके एड़ी को तेल लगाकर साथ में सो जाइए। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग सर्दी में रात के समय अपने पैरों की उतनी केयर नहीं कर पाते, तो अगर आप अपने पैरों की ये वाली केयर नहीं कर पाते तो आप क्या करें? सर, नारियल का जो तेल है गुनगुना करके आप लगा के अच्छे से थोड़ी देर मसाज करें टीवी देखते देखते, और उसके बाद सॉक्स पहन के सो जाएं। ये तो एक सबसे आसान है, लेकिन ये थोड़ा धीरे वर्क करेगा, मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा धीरे वर्क करेगा। लेकिन अगर आप अपनी एड़ियों में जो डेड स्किन है उसको हटाना चाहते हैं, उसको स्क्रब करिए। थोड़ा सा चावल का आटा ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा शहद मिला लीजिए और उसमें दूध या दही जो भी आप, गुलाब जल जो भी डालना चाहते हैं उसको पेस्ट बनाने के लिए वो लीजिए। और उसको आप, अगर आपको लगता है कि आप बैठ के टीवी देख रहे हैं, खाली टाइम में ही कर सकते हैं, आपको दिन में समय नहीं है, तो आप उसको स्क्रब को एड़ियों पे लेके आप अपना दूसरा काम करते करते और अपने एड़ियों को उस स्क्रब से खूब रगड़िए। जब खूब अच्छे से स्क्रब कर लेंगे तो एड़ियों पे से ना डेड स्किन हट जाएगी। हम प्यूमिक स्टोन से भी डेड स्किन हटाते हैं, ठीक है, लेकिन अगर हम बिल्कुल नेचुरल तरीके से डेड स्किन हटाएं तो उसमें कोई बुराई नहीं है। तो आप उससे बिल्कुल डेड स्किन आपकी हट जाएगी। उसके बाद आप गुनगुना तेल, कोई भी नारियल का है या कि आपने जैतून का तेल लिया है या तो आपने बादाम का तेल लिया है, जो भी आपके अवेलेबल है बेड के ऊपर आपने रखा होगा, सर्दी में आप सभी रख लेते हैं कि रात को हाथों पे लगाना है, स्किन पे लगाना है, वही लगाइए। और लगाने के बाद आप उनको सॉक्स पहन लीजिए। कभी-कभी ऐसा भी होता है घर में, मैं बताऊँ, मैं ज़्यादातर जो चीज़ें यूज़ नहीं होती, मतलब हम खाने में यूज़ नहीं करते हैं, जैसे फ्रूट बच जाते हैं, केला बच गया, पपाया बच गया, मैंगो बच गए, जो भी कुछ बच जाता है और हमें लगता है ख़राब हो गया या देखने में अच्छा नहीं लग रहा, हम यूज़ नहीं करते, उसको हम ब्यूटी में यूज़ करते हैं।
तो आपके पास अगर ऐसा ही कोई पुराना केला है कि किसी ने खा लिया, थोड़ा सा बच गया, तो फेंकिए कभी मत, कभी मत फेंकिए। उसके मैं आज फटी एड़ी में भी इलाज बता रही हूँ कि जो केला हो ना उसे हाथ से मैश कर लीजिए। अब कई बार काला भी केला पड़ जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, वो कभी नुकसान नहीं देगा। उसके अंदर थोड़ा सा शहद मिलाइए और अपनी एड़ियों के ऊपर मसाज करके उसको ऐसे ही छोड़ दीजिए दिन में। ये पूरे पैर पे ही मसाज कर लीजिए अपने, खूब अच्छी तरीके से पूरे पैर पर उस केले और शहद से मसाज कर लीजिए और उसके बाद आप अपने पैरों को धो लीजिए। आप खुद देखेंगे नेचुरल मॉइस्चराइजर आपके पैरों के अंदर चला गया। और आपके जो पता है एड़ियां फटती कैसे हैं, जब हमारे एड़ी की स्किन हार्ड हो जाती है, जब हार्ड हो जाती है तो उसके अंदर क्रैक्स पड़ जाते हैं। पहले तो वो हार्ड होनी शुरू होती है, फिर थोड़ी थोड़ी वाइट होनी शुरू करती होती है, फिर उसमें कट लगने शुरू हो जाते हैं। अगर आप शुरू में ही देखभाल कर लेंगे तो उसमें कट नहीं पड़ेंगे। जब एड़ियों में कट पड़ जाते हैं ना, वो बड़ा दुख देते हैं, चलने में भी दिक्कत होती है क्योंकि उनके अंदर से कभी कभी ब्लड भी आने लगता है। और वो खुले हुए जो पोर होते हैं ना, वो फिर बहुत सारे तरीकों से हम उनको हिल करते हैं कि वैक्स डालते हैं उसके ऊपर या कुछ डालते हैं और हिल करते हैं, लेकिन वो जल्दी नहीं होते, होते हैं लेकिन बहुत आराम से होते हैं। लेकिन हम उनके एड़ियों के फटने का इंतजार करें ही क्यों? जो मैंने आपको बताया केला शहद को आप यूज कर लीजिए, चाहे आप उसका स्क्रब जो मैंने बताया चावल का आटा डाल के स्क्रब बनाकर अपनी एड़ियों को, अगर सप्ताह में दो दिन भी आप स्क्रब करेंगे तो आपकी एड़ियां फटेंगी ही नहीं। और रात में तो आपको ये करना ही पड़ेगा अपने बेड के ऊपर, जो भी आपका बेड का सिराना है या साथ में अलमीरा है या जो भी कुछ है, या कोई ऐसा प्लेस जो सोने से पहले आप जहाँ पर आराम से आपका इजीली हाथ जाता हो, वहां पर रखना शुरू कीजिए। रख भी रखते भी होंगे खैर आप। और उस ऑयल को आप अपने हाथों पे भी लगाइए और अच्छे से पैरों पर लगाकर और सॉक्स पहन लीजिए। हो सकता है आपको वुलन सॉक्स सूट ना करते हो, किसी किसी को ऐसा होता है कि हम हमें वुलन सॉक्स सूट नहीं करते, तो कॉटन सॉक्स पहन लीजिए, पर पहन लीजिए। उसके पीछे रीजन क्या है कि आपने जो भी मसाज किया, ऑयलिंग की अपनी एड़ी की, पैरों की, वो कपड़ों में लगकर सारा पुज जाता है, तो पूरा पोषक आपकी स्किन को नहीं मिल पाता। लेकिन जब आप उसके ऊपर कॉटन के या जो वुलन जैसा भी आपको सूट करता है वो सॉक्स पहन लेते हैं, तो वो उतने एरिया में ही जो चिकनाई है वो आपकी स्किन के अंदर जाती है, और स्किन के अंदर जाती है तो वर्क भी करती है। तो वैसे तो बहुत सारे नुस्खे हैं फटी एड़ियों को ठीक करने के लिए, मैं और भी आपके लिए समय समय पर लाती रहूंगी, लेकिन सबसे पहले अर्ली स्टेज पर ये वाला काम कर लीजिए। अभी सर्दियां स्टार्ट हुई नहीं है पूरी तरह से, होने वाली हैं। अभी से अपने पैरों की सुरक्षा, बच्चों के पैरों की सुरक्षा, बच्चे केयरलेस हो जाते हैं और फिर उनकी जब एड़ियां फट जाती हैं या उनमें दर्द होता है तो फिर वो मम्मी को परेशान करते हैं। तो इसलिए अभी से ही थोड़ा थोड़ा काम करेंगे तो ये परेशानी होगी ही नहीं। तो मुझे दीजिए इजाज़त, आशा करती हूँ ये नुस्खा आपको बहुत उपयोगी साबित होगा। मिलती हूँ एक और ज़बरदस्त नुस्खे के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और इसी तरह के तमाम नुस्खों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।